हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विजय और आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे IF-ELSE स्टेटमेंट के बारे में, जानेंगे उसे कहाँ यूज़ करते हैं और कहाँ पर हम ELSE-IF स्टेटमेंट को यूज़ करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैं यहाँ पर दो प्रोग्राम आपके लिए लेके आया हूँ, सिंपल से दो प्रोग्राम हैं। सबसे पहले प्रोग्राम में हम लोग IF-ELSE की कंडीशन यहाँ पर चेक करा रहे हैं और यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, ELSE-IF की कंडीशन भी चेक करा रहा हूँ। पहले प्रोग्राम में मैं आपको दोनों में डिफरेंस बताऊँगा कब दोनों को यूज़ करते हैं। उसके बाद मैं यहाँ पर एक और प्रोग्राम लेके आया हूँ जहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, अपने जो कैरेक्टर्स यूजर से लूँगा उनको इनकोड करूँगा। इनकोड करने का मतलब है उनको चेंज करूँगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए सबसे पहले मैंने हेडर फाइल को इंक्लूड किया है, फिर मैंने मेन चलाया है, फिर मैं यहाँ पर फ्लैग लिए हैं, flag is equal to zero, ठीक है। और यहाँ पर मैंने एक वेरिएबल लिया a is equal to zero जो कि इंटीजर टाइप का है और डिजिट, ठीक है। फिर मैंने यहाँ पर चेक कराया है इफ़, और सबसे पहले मैं बताता हूँ IF-ELSE चलता कैसे है। इफ़ में आप सबसे पहले यहाँ पर लिखते हैं कंडीशन, और जब ये कंडीशन ट्रू होती है तो इसके बाद जो भी कोड आप इसकी बॉडी में लिखेंगे वो एग्जीक्यूट होगा, ठीक है। फिर जैसे आपने एक कंडीशन लिख दी, अगर ये ट्रू हो गई तो उसके लिए आप एक कोड चला सकते हैं, वरना आप ऐसे ही छोड़ सकते हैं, ठीक है। अगर आप चाहते हैं कि ट्रू के लिए एक तरह का आउटपुट हो और फॉल्स के लिए अलग तरह का आउटपुट हो, तो वहाँ पर आप एल्स को यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। मैंने यहाँ पर देखिए इफ़ यहाँ पर लगाया है और एल्स मैंने यहाँ पर लगाया है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, ट्रू के लिए एक अलग सेट ऑफ कोड चलेगा और एल्स के लिए अलग सेट ऑफ कोड चलेगा। जैसे कि आपसे कहते हैं कि आपको क्या करना है, मूवी देखनी है या नहीं देखनी है, ठीक है। तो आप बोलते हैं मूवी देखनी है, हाँ मुझे देखनी है, तो आप मूवी में जाते हैं, टिकट टिकट लेते हैं। अगर आपको नहीं देखनी है तो आप घर चले जाते हैं। तो दोनों में, दोनों यस या नो के लिए आपके पास एक इंस्ट्रक्शन है कि आप या तो मूवी थिएटर में बैठ जाइए या तो घर चले जाइए, ठीक है। तो वही हमारा IF-ELSE होता है। इफ़ अगर आप ट्रू देते हैं तो एक कंडीशन, सेट ऑफ कंडीशन हम चला सकते हैं, और ऐसा नहीं है कि इफ़ के साथ आपको एल्स देना ही देना है, ऐसा नहीं होता है बिल्कुल भी, ठीक है। आप सिर्फ इफ़ कंडीशन के साथ ही चला सकते हैं, ठीक है। एल्स कंडीशन देनी ज़रूरी नहीं है। तो वही चीज़ मैं यहाँ पर कर रहा हूँ। सबसे पहले मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, यहाँ पर फ्लैग बता रहा हूँ कि अगर फ्लैग की वैल्यू ट्रू होती है तो हमें क्या करना है, ये सेट ऑफ कोड चलाना है, और इसमें क्या हो रहा है, जीरो से लेकर नाइन तक की वैल्यू प्रिंट हो रही है। अगर ऐसा नहीं होता है तो मैं क्या कर रहा हूँ, फिर से एल्स की कंडीशन चला रहा हूँ और एल्स की कंडीशन के अंदर मैं इफ़ की कंडीशन भी चला रहा हूँ। क्यों ऐसा किस लिए कर रहा हूँ मैं, क्योंकि मुझे क्या करना है, एल्स के बाद अगर आपको एक और कंडीशन चलानी है अंदर, तो आप क्या कर सकते हैं, एल्स की बॉडी के अंदर भी इफ़ इस तरह से लिख सकते हैं, ठीक है। और दूसरा तरीका क्या है कि आप इस तरह से लिख दें ELSE-IF, ठीक है, इस तरीके से ELSE-IF भी लिख सकते हैं और एल्स की बॉडी के अंदर भी इफ़ की कंडीशन को आप लिख सकते हैं। मैं दोनों तरह से आपको करके दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पर अगर इसको को चेंज कर लूँ मैं और इसमें इसकी बॉडी के अंदर इसको रख लूँ इफ़ की कंडीशन को, और ये मैंने बॉडी यहाँ बंद कर दी। ठीक हो गया। तो यहाँ पर देखिए एल्स के अंदर ये इफ़ की कंडीशन है और जो ये एल्स है, ये वाला एल्स, ठीक है, लास्ट वाला एल्स, वो इस इफ़ का एल्स है। ठीक है, तो इसको रन करते हैं। यहाँ पर मैंने सेलेक्ट करके रन कर दिया, मैंने गलती कर दी यहाँ पर। अगर आप वी एस कोड में सेलेक्ट करके रन करते हैं तो उस केस में क्या होता है, जो सेलेक्ट पार्टेड होता है वही रन होता है। तो यहाँ पर देखिए A and flag are both zero यहाँ पर लिखा हुआ है, क्योंकि यहाँ पर मैंने फ्लैग और ए दोनों जीरो दिए हैं। तो यहाँ पर इस केस में क्या हुआ, कैसे आया ये आउटपुट, वो समझते हैं। सबसे पहले देखिए फ्लैग की वैल्यू क्या थी, जीरो थी। यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ जीरो मतलब फॉल्स होता है, और जीरो से ऊपर जितनी वैल्यू होती है, जैसे वन टू थ्री जितनी वैल्यू होंगी वो सब ट्रू होती हैं। तो यहाँ पर देखिए ये लूप तो चलेगा नहीं, क्योंकि इफ जब ये फॉल्स हो जाएगा तो ये कंडीशन नहीं चलेगी दोनों। उसके बाद एल्स में आएगा। एल्स में भी हम लोग क्या कर रहे हैं, सबसे पहले कंडीशन चेक करा रहे हैं कि if A is equal to, और ए क्या है इस केस में जीरो है, मतलब फॉल्स है। फॉल्स है तो कौन सी कंडीशन चलेगी, एल्स वाली कंडीशन चलेगी, और हमारे ये प्रिंट होके आ जाएगा। अगर मैं फ्लैग और ए की वैल्यू चेंज कर दूँ तब क्या होगा, तब कंडीशन हमारा आउटपुट थोड़ा अलग आ सकता है। जैसे मैंने एफ की वैल्यू, फ्लैग की वैल्यू वन कर दी, ठीक है, इसको मैंने रन किया, तो इस केस में क्या हुआ, जीरो से लेकर नाइन तक की वैल्यू आई, ये दोनों कमांड चली ही नहीं। क्यों नहीं चली, क्योंकि एल्स में क्या होता है, जब आप IF-ELSE यूज़ करते हैं, अगर ये कंडीशन ट्रू हो गई, ये अगर ट्रू हो गई तो फॉल्स वाली नहीं चलती है, ठीक है। क्योंकि जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया था थिएटर वाला, अगर आप मूवी देखना चाहते हैं तो मूवी के अंदर बैठेंगे, ऐसा नहीं हो सकता मूवी भी देख रहे हैं और घर में भी है, ठीक है, ऐसा नहीं हो सकता, तो दोनों कंडीशन नहीं चलेंगे, ठीक है। तो इसलिए जैसे ही ये कंडीशन ट्रू हुई तो ये एल्स वाला पूरा ब्लॉक नहीं चला, और एल्स में यहाँ पर कर्ली ब्रेसेस लगा था, ये इसकी बॉडी थी, तो ये पूरा पार्ट नहीं चलेगा चाहे इसमें कितना भी कोड लिखा हो, ठीक हो गया। अब देखिए जैसे कि मैंने ऐसे कहा था कि अगर आप नहीं लगाते हैं कर्ली ब्रेसेस, इस तरह से लिखते हैं, तब भी आपका सेम तरह से बिहेव करेगा ये। यहाँ से मुझे कर्ली ब्रेसेस हटाना पड़ेगा, इसको मैं यहाँ पर रन सेव करता हूँ, इसको रन किया मैंने दोबारा था, सेम आउटपुट जनरेट होके आया, ठीक है। तो आपका जो एल्स के अंदर आप इफ़ लिखते हैं और ELSE-IF लिखते हैं वो दोनों सेम है। एल्स अगर आपने इस तरह से लिखा इफ़ और यहाँ पर अगर आपने लिखा ELSE-IF तो वो दोनों सेम है। अब देखिए मैं ए की वैल्यू को भी वन कर देता हूँ, ए की वैल्यू को मैंने कर दिया यहाँ पर से वन और फ्लैग की वैल्यू को मैंने यहाँ पर से कर दिया जीरो। इसको सेव किया मैंने, इसको रन किया मैंने, तो यहाँ पर देखिए nothing to print, nothing to print क्यों लिखा हुआ आ रहा है, तो सबसे पहले यहाँ पर फ्लैग की वैल्यू क्या थी, जीरो थी, तो ये तो प्रिंट होगा नहीं दोनों, क्योंकि ये फॉल्स हो गई। फिर एल्स की कंडीशन चलेगी, एल्स में इफ़ की कंडीशन चेक होगी कि इफ़ ए क्या है, ए ट्रू है, हाँ ए ट्रू है क्योंकि ए की वैल्यू वन है, तो यहाँ पर ये प्रिंट होके आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद एल्स की कंडीशन नहीं चलेगी क्योंकि ट्रू कंडीशन चलेगी तो फॉल्स वाली कंडीशन चलने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता, ठीक हो गया। तो ये आपकी IF-ELSE की कंडीशन थी, होप करूँगा आप समझ गए होंगे IF-ELSE की कंडीशन। अब इसके बाद जो कोड है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
क्योंकि इसमें मेन लॉजिक तो यहीं लगा हुआ है यहाँ पर। तो इसलिए मैं देखिए दो दो एग्जाम्पल लेके आता हूँ ताकि मैं आपको कॉन्सेप्ट के साथ एक नई चीज़ और सिखा सकूँ। जैसे ये कोड है आपका, ये काफ़ी अच्छा कोड है, इसको हम सीखने की कोशिश करते हैं और है क्या ये जानते हैं इसमें। तो यहाँ पर देखिए मैं इसको इनकोड किस तरह से कर रहा हूँ। इनकोड करने के भी अलग अलग मेथड होते हैं, इनकोडिंग मेथड आप देख सकते हैं ऑनलाइन डिफरेंट डिफरेंट तरह के। यहाँ पर मैंने क्या किया है, जो मैंने मेथड यूज़ किया है इसमें मैं कुछ नहीं कर रहा हूँ, सिंपल जो भी आप लेटर लिख रहे हैं, जैसे ए लिखेंगे तो उसके बाद वाला जो लेटर होगा वो प्रिंट करवा दे रहा हूँ, ठीक है। जैसे आपने यूज़र ने वैल्यू दी ए वन ए ज़ीरो, तो मैं क्या करूँगा बी वन ये प्रिंट करवा दूंगा। वन के ज़ीरो के बाद वन और ए के बाद बी। अगर इसने प्रिंट यूज़र ने दिया बी सी डी ई, तो मैं क्या करूँगा बी को बना दूंगा सी, सी को बना दूंगा डी, ई, डी को बना दूंगा ई, ई को बना दूंगा एफ। उसके बाद जैसे इसने ज़ीरो दिया तो मैं इसको वन बना दूंगा, अगर फाइव दिया तो मैं इसको सिक्स बना दूंगा, ठीक है। मैं ये चीज़ कर रहा हूँ। तो एक बार करके, एक बार रन करके दिखाऊँ आपको कोड। यहाँ पर इसको पहले डिलीट कर देते हैं यहाँ से ताकि पुराना कोड हट जाए। यहाँ से मैंने इसको रन किया तो enter a line of text below कह रहा है, मैं इस तरह से लिखता हूँ और मैंने यहाँ पर इस तरह से लिखा है। अगर ए बी सी डी करके लिखूँ तो ज़्यादा अच्छा रहेगा ना, A A B C D E F मैंने लिखा है और four five six eight nine ऐसे करके लिखा मैंने। तो देखिए ए का बी बन गया, बी का सी इस तरह से, और यहाँ पर देखिए एफ का जी बना, फोर का फाइव, और इस तरह से आपको आउटपुट दिख रहा होगा। तो इसी तरह से मैंने भी यहाँ पर कोड लिखा हुआ है। तो समझते हैं कि मैंने क्या लॉजिक लगाया है इसमें और किस तरह से इसको परफॉर्म किया है, क्योंकि मेन लॉजिक लगाना होता है। जरूरी नहीं है जिस मेथड से मैंने किया, जिस तरीके से मैंने किया, जो मैंने फॉर लूप यूज़ किया, आप हो सकता है वाइल लूप यूज़ करके कर लें, ठीक है। मैंने ELSE-IF ELSE-IF करके यूज़ किया, आप कुछ और यूज़ करके कर लें, ठीक है। जरूरी नहीं है, क्योंकि प्रोग्रामिंग यही अच्छी बात है कि डिफरेंट तरह का आउटपुट हो सकते हैं और उसमें जो आपको सबसे ऑप्टिमम लगता है उसको आप चूज़ कर सकते हैं, जो क्या सूटेबल है, जिसमें आप परफेक्ट हैं, ठीक है। लाइक जैसे मैं फॉर लूप के साथ कंफर्टेबल तो मैं फॉर लूप के साथ जा सकता हूँ। अगर आप वाइल लूप के साथ कंफर्टेबल है वाइल लूप के साथ सकते हैं। वैसे छोटे एग्जाम्पल हो गए फॉर या वाइल लूप, लेकिन जैसे प्रोग्रामिंग में बड़े जो कॉन्सेप्ट होते हैं वो आप इस तरह से अप्लाई कर सकते हैं जिसका आप कंफर्टेबल हो, उस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। और जब भी आप कोई प्रोग्राम देखें तो उसमें आप क्या करें, अपना लॉजिक बनाने की कोशिश करें जितना भी आपको लर्न है, ठीक है। अभी तो आप देख रहे होंगे जिस तरह से मैं आगे बढ़ रहा हूँ मैं वही चीज़ों का यूज़ कर रहा हूँ जो मैं पहले बता चुका हूँ, ठीक है। जैसे कि मैंने यहाँ पर मैंने अभी तक मैंने आपको फॉर लूप बताया है, ELSE-IF बताया है, मैंने उन्हीं चीज़ों का यूज़ किया है। मैंने जो चीज़ नहीं बताई उनका यूज़ ही नहीं किया मैंने। तो जितनी आपकी नॉलेज है, जित, जितना आपको आता है उसमें आप ऑप्टिमम सोल्यूशन निकालने की कोशिश कीजिएगा। यहाँ पर देखिए मैंने क्या किया है, सबसे पहले तो हेडर फाइल यूज़ किया है वॉइड मेन, ठीक है। फिर यहाँ पर मैंने एक एरे लिया है, ठीक है। फिर मैंने यहाँ पर एक इंटीजर लिया है। मैं सबसे पहले ये पूछ रहा हूँ कि अपना लाइन डालिए, ठीक है, और उस लाइन को यहाँ पर मैं ले रहा हूँ। और मैंने किस तरह से देखिए लिया है, ये किस तरह से मैंने स्कैन किया है। यहाँ पर मैंने आपको बताया था पहले कि जब आप इस तरह से लिखते हैं स्क्वायर बेसिस, ये पावर का साइन इस तरीके से और बैक स्लैश एन, तो यहाँ पर जब तक नेक्स्ट लाइन नहीं लग, करते हैं तब तक ये रीड होता रहता है, ठीक है। नेक्स्ट लाइन के अलावा जितना भी कुछ आप लिखेंगे वो सब रीड हो जाएगा, ठीक है। तो ये यहाँ पर रीड कर रहे हैं हम लोग। तो यहाँ पर देखिए मैंने क्या कर रखा है, यहाँ पर मैंने फॉर का लूप लगाया, ठीक है। फिर मैंने काउंट की वैल्यू जीरो से स्टार्ट की है और लाइन काउंट कब तक चलेगा, जब तक एंड ऑफ द लाइन में हम ना पहुँच जाएँ, ठीक है। और फिर प्लस प्लस काउंट, तो यहाँ पर देखिए मैंने यहाँ पर क्या कर रखा है, यहाँ पर आप देख रहे होंगे इफ़ की कंडीशन काफ़ी भयंकर से हमें दिख रही है यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर मैंने एंड ऑपरेटर का भी यूज़ कर रखा है और और ऑपरेटर का भी। तो यहाँ पर देखिए मैं सबसे पहले चेक क्या करवा रहा हूँ, क्योंकि हमारे हमारे जो नंबर्स होते हैं, जो करेक्टर्स होते हैं, वो एस्की फॉर्म में सेव होते हैं, ठीक है। तो एस्की में क्या होता है, आपके जो जो भी नंबर है, जैसे कि ए है, ठीक है, वो एक नंबर से रिप्रेजेंट होता है। ए रिप्रेजेंट होता है 65 से ऐसी जेड तक चलते रहता है, ठीक है। 65 बी होगा आपका 66 से, ठीक है। इसी तरह से आपका स्मॉल ए भी होता है और ऐसे जीरो भी होता है, नाइन तक भी होता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमें क्या करना है कि जैसे मैं आपको बताया था, मैं क्या कर रहा हूँ, जीरो को कन्वर्ट कर रहा हूँ वन वन में, टू को कन्वर्ट कर रहा हूँ थ्री में, ठीक है, और स्मॉल ए को कर रहा हूँ स्मॉल बी में, ठीक है। तो मुझे क्या करना है, यहाँ पर जो इनके नंबर होते हैं, ठीक है, जैसे ज़ीरो का जो नंबर होता है, टू का जो नंबर होता है, ए का जो नंबर होता है, उनमें वन ऐड कर देना है और हम नेक्स्ट पोजीशन पे पहुंच जाएंगे। लेकिन हमें दुविधा कब आएगी, प्रॉब्लम कब आएगी, जब मैं यहाँ z को कन्वर्ट करने की सोचूंगा, क्योंकि z में अगर मैं वन प्लस करूँ तो z का जो ASCII character होता है वो होता है 90। अगर इसमें वन प्लस करूँ, 91 बनाऊँ तो मुझे आउटपुट ए नहीं मिलेगा। मुझे क्या मिल जाएगा, मुझे मिल जाएगा स्क्वायर ब्रेसेस, जो कि मुझे नहीं चाहिए। इसी तरह से वही प्रॉब्लम आएगी 9 के साथ, वही प्रॉब्लम आएगी स्मॉल जेड के साथ। तो इसका मैं सोल्यूशन कैसे कर सकता हूँ, तो इसके लिए मैं कंडीशन क्या चेक करा रहा हूँ कि जो यूज़र अगर वैल्यू ज़ीरो से बड़ी डाले, ठीक है, जब नंबर की बात करें ज़ीरो से बड़ी हो और लेस देन नाइन हो, मैंने यहाँ पर इक्वल टू क्यों नहीं लगाया, क्योंकि नाइन पे कंडीशन गलत हो जाएगी हमारी, ठीक है, नाइन में जो हम कराना चाह रहे हैं वो नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो मैं ज़ीरो से लेकर नाइन तक के बीच में होनी चाहिए, मतलब ज़ीरो से लेकर अगर एट तक के बीच में होती है तो मैं ये क्या करा रहा हूँ, ये एक्शन परफॉर्म करवा रहा हूँ, और इसमें बाकी कंडीशन भी हैं। और मैं यहाँ पर एंड ऑपरेटर का यूज़ कर रहा हूँ, आप देख रहे होंगे जब मैं ये चेक करा रहा हूँ ज़ीरो से बड़ी होनी चाहिए, ठीक है, या इसके बराबर हो, या तो क्या हो लेस देन नाइन हो, दोनों एंड ऑपरेटर से जुड़ी हुई हैं। अब देखिए जो ये एंड ऑपरेटर होता है ये एक्चुअली में काम कैसे करता है, ये एक्चुअली में काम करता है इस तरीके से, अगर दोनों ट्रू होंगे तभी ये आउटपुट क्या करेगा, ट्रू देगा, ठीक है। जब एक ट्रू और एक फॉल्स होगा तो ये आउटपुट फॉल्स दे देगा, ठीक हो गया। और मान लीजिए पहली कंडीशन हमारी फॉल्स है, दूसरी कंडीशन ट्रू है, तो ये क्या करेगा, तब भी फॉल्स देगा, ठीक है। और दोनों ही फॉल्स हुई तो आउटपुट तो फॉल्स आना ही है, ठीक है। ये एंड में होता है। और और में किस तरह से परफॉर्म होगा, और में और का सिंबल ये इस तरह से होता है, और का सिंबल जो हमने यहाँ पर लगाए हैं, ठीक है, दो पैरेलल बार। तो यहाँ पर और में क्या होता है, और में आपका अगर एक ट्रू है एक फॉल्स है तो आउटपुट क्या आएगा, ट्रू। अगर पहला फॉल्स है दूसरा ट्रू है तो आउटपुट क्या आएगा, ट्रू, ठीक है। और अगर पहला ट्रू है दूसरा भी ट्रू है तो आउटपुट आएगा ट्रू, आउटपुट आएगा ट्रू। दोनों ही फॉल्स होंगे तब आउटपुट आपका फॉल्स आएगा। और सिर्फ यहाँ पर दोनों की बात नहीं है, ये कंडीशन तीन भी हो सकती है, चार भी हो सकती है। अगर एक और है ट्रू ट्रू तो ट्रू आएगा, अगर ये ट्रू है तो ट्रू आएगा। अगर एक भी ट्रू होगा, मतलब अगर एक भी वन ट्रू होगा तो आउटपुट क्या आएगा, ट्रू आ जाएगा, ठीक है। ये और की कंडीशन है।
तो यहाँ पर हम चेक क्या करवा रहे हैं कि सबसे पहले तो ज़ीरो से बड़ा होना चाहिए एंड नौ के बीच में होना चाहिए, नौ से कम होना चाहिए। जब ये दोनों कंडीशन ट्रू होंगी तब आउटपुट आपका ट्रू आएगा, वरना क्या आ जाएगा, फॉल्स आ जाएगा। उसके बाद मैं और लगा रहा हूँ, और मैं क्या कह रहा है, और मैं ये कह रहा है दूसरी कंडीशन अगर ए से बड़ा होता है, ए के बराबर होता है, ए से बड़ा या ए के बराबर, ठीक है, और z से कम होती है वैल्यू, ठीक है, तो यहाँ पर से क्या करना है, अपना ऑपरेशन करवाना है, क्योंकि दोनों ट्रू होने चाहिए, ये भी ट्रू होना चाहिए, ये भी ट्रू होना चाहिए, तब जाके आउटपुट ट्रू आएगा एंड के केस में। उसके बाद और का ऑपरेटर लगाया है, ठीक है, अगर ये पूरी कंडीशन, ये पूरी कंडीशन ट्रू होती है, ट्रू होती है और ये वाली कंडीशन और ये वाली कंडीशन फॉल्स हो जाती है, तब भी हमारा ये कोड चलेगा, ठीक है। ये चीज़ हमने करवाने की कोशिश की है। और यहाँ पर मैंने और ऑपरेटर इसीलिए लगाया है कि अगर यूज़र सिर्फ जीरो से लेकर नाइन तक की वैल्यू डाले, ए बी सी डी ना डाले, तो तब भी हमारा कंडीशन चले, ये चीज़ कन्वर्ट हो जाए, ठीक है। मैं आपको करके दिखाता हूँ। जैसे अगर मैं इसको रन करता हूँ और सिर्फ नंबर डालूंगा, ठीक है, zero one two three four five six seven, मैंने यहाँ नाइन डालूंगा, मैं एट सेवन तक डालूंगा वैल्यू, ठीक है। मैं एंटर दबाता हूँ तो यहाँ पर ये चेंज हो गई, ठीक है। एट की वैल्यू नाइन में होगी, लेकिन नाइन की वैल्यू कन्वर्ट नहीं होगी, ठीक हो गया। अब देखिए इस कंडीशन में क्या हो रहा है, जब मैं सिर्फ नंबर नंबर डाल रहा हूँ, इस कंडीशन में क्या हो रहा है कि पहले कंडीशन चेक हुई कि काउंट की वैल्यू ज़ीरो से बड़ी है, हाँ बड़ी है, और लेस देन नाइन है, हाँ लेस देन नाइन है, और ऐसा हर एक नंबर के साथ हुआ है। जितने भी नंबर आप डालेंगे, जैसे पहले ज़ीरो डाला मैंने तो कंडीशन चेक होगी दोनों के लिए, तो ये ट्रू हुआ, ठीक है। इसके बाद बाकी सारे नंबर्स के लिए भी ये वैल्यू, ठीक है, आते रहेगी, ठीक हो गया। तो इस केस में देखिए क्या हुआ, सबसे पहले हमारा यहाँ पर ये नंबर चेक हुए, ठीक है। तो यहाँ पर ये कंडीशन ट्रू हुई है पहले वाली, जो आपका पहला ब्लॉक है, ये जो ब्लॉक है ये ट्रू हुआ है, ट्रू हुआ है, और बाकी वैल्यू तो डली नहीं है तो ये फॉल्स हुई, फॉल्स हुई, तो लेकिन फिर भी हमारा ये चीज़ परफॉर्म हुई, क्योंकि यहाँ पर देखिए लाइन काउंट को हम प्लस करवा रहे हैं। तो यहाँ पर ये किस लिए हुआ, क्योंकि मैंने यहाँ पर और ऑपरेटर का यूज़ किया है, और और ऑपरेटर मैंने बताया कि अगर एक भी ट्रू होता है तो आउटपुट ट्रू आएगा, इसका मतलब ये इफ़ की कंडीशन ट्रू हो जाएगी, और जैसे ही इफ़ की कंडीशन ट्रू होगी तो ये वाला आउटपुट हमारा रन होगा, ठीक हो गया। अब देखिए जैसे कि मैं आपको बता रहा था कि कंडीशन कौन कौन सी सेटिस्फाई होनी चाहिए, जीरो से बड़ा होना चाहिए और नाइन होना चाहिए, और की कंडीशन लगी बीच में, ठीक है। और अगर ए जेड ए से बड़ी वैल्यू डालता है यूज़र और जेड से कम वैल्यू डालता है तब भी ये सेटिस्फाई हो जाएगा, और अगर छोटा ए डालता है या उससे बड़ी वैल्यू डालता है और छोटे जेड से कम वैल्यू डालता है, तब भी हम लोग क्या करेंगे, इसमें ऑपरेशन करवाएंगे। तो अब आप सोचेंगे कि जो नाइन है, कैपिटल जेड है और स्मॉल जेड है, उसका क्या होगा। उसके लिए मैं ELSE-IF का यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ। एल्स अगर ये कंडीशन फॉल्स होती है, ठीक है, अगर यूज़र नाइन वैल्यू डाल देता है या जेड वैल्यू डाल देता है, ठीक है, या स्मॉल जेड डाल देता है, तो उस केस में क्या होगा, उस केस में क्या होगा, उस केस में जो नाइन को मैं ज़ीरो में कन्वर्ट कर दे रहा हूँ, ठीक है, अगर ये कंडीशन फॉल्स हो गई, मतलब यूज़र ने नाइन डाला ही नहीं, ठीक है, तो मैं फिर से चेक कर रहा हूँ क्या उसने जेड डाला, तो उसने कैपिटल अगर जेड डाला तो क्या होगा, यहाँ पर वो जेड चेंज हो जाएगा ए में। अगर लेटर सपोज कीजिए यूज़र ने जेड भी नहीं डाला, नाइन भी नहीं डाला, उसने स्मॉल जेड डाला है, तो ये कंडीशन आपकी ट्रू हो जाएगी, ठीक है, और आपका पुट कैरेक्टर ए मतलब ये कन्वर्ट हो जाएगा ए में, ठीक है। और अगर ऐसा कुछ भी नहीं होता है, ठीक है, उन इन तीनों में से कुछ भी नहीं डालता है, एस्ट्रिक डाल देता है, सिंबल डाल देता है, तो उस केस में वो कन्वर्ट हो जाएगा डॉट में, ठीक हो गया। और यहाँ पर ये जो पूरा कोड है वो इस फॉर लूप के अंदर चला है। अभी जब काउंट की वैल्यू ज़ीरो थी तब एक बार ये पूरा चला, फिर ये दोबारा से फॉर लूप का चलेगा। इसका मतलब क्या है कि जितनी बार आप एक नंबर एंटर कर रहे हैं ये सब कंडीशन चेक हो रही हैं। तो देखिए इसको मैं रन करता हूँ, आपको समझाता हूँ। तो यहाँ पर देखिए एंटर लाइन बिलो कह रहा है, मैं यहाँ पर ज़ीरो डाल रहा हूँ, फिर मैंने ए डाला, फिर मैंने बी डाला, यहाँ पर एच डाला, जे डाला, फिर मैंने थोड़ा कम कम डालते हैं, ठीक है। एक बार मैं ज़ीरो डालता हूँ, मैं ए डालता हूँ स्मॉल ए, फिर मैं जेड डालता हूँ, ठीक है, फिर मैं सिंबल डालता हूँ कोई भी, ठीक है, जैसे मैंने हैश डाला, ठीक है, फिर मैं क्या करता हूँ कैपिटल ए डालता हूँ यहाँ पर, और फिर कैपिटल जेड डालता हूँ। यहाँ से हमारी सारी कंडीशन कंडीशन हो जाएंगी शायद, और नाइन भी कर लेते हैं। तो देखिए जब मैं एंटर दबाता हूँ तो इस केस में क्या हो रहा है, एक एक करके समझते हैं। सबसे पहले यूज़र से वैल्यू ले ली, ठीक है, वो हमारे यहाँ पर एरे में आ गई, ठीक है, जो लाइन जो एरे था उसमें ये वैल्यू आ गई zero A Z asterisk hash और कैपिटल ए जेड और नाइन। अभी कन्वर्ट कैसे हो रही है, सबसे पहले काउंट की वैल्यू ज़ीरो होगी तो यहाँ पर ये जो ज़ीरो वैल्यू है, जो वैल्यू ज़ीरो है, ठीक है, वो चेक हो रही है। तो यहाँ पूछा है लाइन काउंट मतलब लाइन ज़ीरो पे क्या ज़ीरो के बराबर है, हाँ ये कंडीशन ट्रू हो गई, ये कंडीशन ट्रू हो गई, और लेस देन नाइन है, ये कंडीशन भी ट्रू हो गई, दोनों कंडीशन ट्रू हो गई, ट्रू ट्रू, ठीक है। जब ये ट्रू हो गई, वैसे कंडीशन चेक तो होगी ही क्योंकि सी तो कंडीशन चेक करेगा, ए है नहीं है, फॉल्स आई वैल्यू यहाँ पर, इस लाइन से वैल्यू आई फॉल्स आई, इस लाइन से वैल्यू फॉल्स आई, लेकिन और ऑपरेटर लगा है तो यहाँ पर ट्रू और फॉल्स और फॉल्स लगा है। तो यहाँ पर देखिए मैंने क्या कहा था, अगर एक भी ट्रू होगा तो आउटपुट ट्रू आएगा। इसका मतलब क्या हुआ कि जो इफ के अंदर है उसमें क्या आ रहा है, ट्रू आ रहा है, ट्रू आ गया। तो यहाँ पर क्या हुआ, लाइन काउंट प्लस वन हो गया। इसका मतलब क्या हुआ कि जो काउंट की वैल्यू थी ना, लाइन काउंट की जीरो की वैल्यू, इसमें वन ऐड हो गया, ठीक है, वन ऐड हो गया, और उसको मैंने पुट कैरेक्टर भी कर दिया, मतलब उसको मैंने प्रिंट करवा दिया, तो उसकी जगह वन प्रिंट होके आया है। अब देखिए ए के केस में क्या हो रहा है, इसको मैं यहाँ से मिटा दे रहा हूँ।
थोड़ा सा लंबा जा रहा है वीडियो, लेकिन ये कॉन्सेप्ट समझना जरूरी है, वरना आपके वरना डाउट क्रिएट हो जाएगा। अब देखिए ये कंडीशन ट्रू हो गई है तो ये कंडीशन नहीं चलेंगी, ठीक है, और फिर से फॉर लूप में आ जाएगा और फॉर लूप इंक्रीमेंट हो जाएगा एक से, मतलब यहाँ पर भी नाइन को काउंट आउट कर रहा है। अब देखिए जब ये नाइन यहाँ पर आया तो इस केस में सबसे पहले यहाँ पर चेक होगा लाइन काउंट, काउंट की वैल्यू कितनी है अभी, काउंट की वैल्यू है वन, काउंट की वैल्यू वन है, क्या वन जीरो से बड़ा है, ये कंडीशन यहाँ पर ट्रू दे रहा है, ट्रू है ये। उसके बाद क्या नाइन से कम है, ये कंडीशन फॉल्स दे रहा है, ये फॉल्स हो गया। ट्रू फॉल्स क्या होता है, एंड के केस में फॉल्स होता है, यहाँ ये फॉल्स मिल गया। तो उसके बाद मैं चेक करा रहा हूँ ये कंडीशन क्या ए से और जेड से है, यहाँ पर मिल गया फॉल्स, क्योंकि ए जेड तो है ही नहीं, ये तो नाइन है। क्या वो स्मॉल ए स्मॉल जेड है, ये मिल गया फॉल्स, ठीक है, तीनों फॉल्स हो गए। तो इसका मतलब क्या हुआ, इफ की कंडीशन फॉल्स हो गई, तो ये वाली लाइन नहीं चलेगी पुट कैरेक्टर वाली, ठीक है। तो कौन सी कंडीशन चलेगी, एल्स वाली चलेगी। एल्स में सबसे पहले कंडीशन मैं चेक करा रहा हूँ, क्या काउंट की value is equal to is equal to nine है, वो कह रहा है हाँ है, ये कंडीशन ट्रू हो गई। तो क्या होगा, पुट कैरेक्टर जीरो, तो इसकी जगह नाइन की जगह क्या लिखा हुआ है हमें, यहाँ पर मैंने नाइन लिख दिया, सॉरी, जबकि यहाँ पर ए था, कोई बात नहीं। अब यही समझ लीजिए कि मैंने ये इनपुट डाला है zero nine Z hash A Z nine, ठीक है। तो नाइन डाला जब, तो इस केस में क्या हुआ, ये जीरो में कन्वर्ट हो गया, ठीक हो गया। इस तरह से आप समझ गए होंगे। और फिर जब ये इफ की कंडीशन ट्रू हो गई तो एल्स की कंडीशन तो चलेंगी नहीं, तो इफ के अंदर ये सारी एल्स की कंडीशन आती है, इफ ये वाला जो इफ है इसके बाद ये एल्स वाली कंडीशन चलेगी नहीं, तो ये इसके अंदर कैसे चलेगा, तो ये भी नहीं चलेंगे तीनों के तीनों, ठीक है। अब समझते हैं जेड वाला खेल। जेड में क्या हो रहा है, सबसे पहले ये वाली कंडीशन चेक होगी, ठीक है, काउंट की वैल्यू कितनी हो गई अब, थ्री हो गई, टू होगी, सॉरी, काउंट की वैल्यू टू होगी। अब जेड की वैल्यू केस आई, तो जेड के केस में क्या होगा, पहली कंडीशन तो वैसे ही फॉल्स हो जाएगी, ठीक है। सेकंड कंडीशन में क्या होगा, A is greater than, A is greater than equal to count, मतलब जेड की वैल्यू इससे बड़ी है, तो ये कंडीशन तो ट्रू हो रही है, ठीक है, ये कंडीशन ट्रू दे रहा है, लेकिन क्या लेस देन जेड है, नहीं, तो ये फॉल्स दे रहा है, ठीक है। जब ये ट्रू और फॉल्स एंड ऑपरेटर में लगेगा तो आउटपुट कितना आएगा, फॉल्स। तो जो पहली लाइन थी जो ये थे पूरा, इसका तो आउटपुट फॉल्स आया, इस पूरे का भी फॉल्स आ गया और इसका पूरा का भी फॉल्स आएगा, तीनों का फॉल्स आ गया, तो ये कंडीशन नहीं चलेगी, ठीक है। तो फिर क्या होगा, फिर से एल्स में आएगा, ये पूछ रहा है कि काउंट की value is equal to is equal to nine है, ठीक है, मतलब जो टू की वैल्यू वो नाइन है, नहीं है ऐसा, तो फिर से एल्स में आएगा, क्योंकि इफ की कंडीशन रॉन्ग होगी तो एल्स में आएगा। उसके बाद फिर से एल्स के अंदर इसको इफ मिला, जेड है तो कहेगा हाँ जेड है, तो ये वाली कंडीशन ट्रू हो जाएगी। जैसे ही कंडीशन ट्रू होगी तो एल्स वाली कंडीशन फॉल्स हो जाएंगी, तो ये हमारी चलेंगी नहीं, तो उसके बाद फिर से ये फॉर लूप के अंदर आएगा। इस तरह से सारे वैल्यू हैं वो चेक होते जाएंगे। आखिरी बार मैं आपको बता देता हूँ, आखिरी जो हमारा हैज़ है, फिर हम इसको रैप अप कर लेंगे। होप करूँगा आपको समझ में आ रहा होगा।
अब देखिए हैज़ वाली कंडीशन के केस में क्या होगा, जब हैज़ आएगा तो सबसे पहले तो ये कंडीशन फॉल्स हो जाएगी पूरी, फॉल्स, दूसरी भी फॉल्स हो जाएगी और ये भी फॉल्स हो जाएगी, सारी फॉल्स हो गई। जब ये फॉल्स हो जाएंगी तो इफ़ की कंडीशन फॉल्स हो जाएंगी, ठीक है, क्योंकि जब तीनों फॉल्स होंगी तभी तो आपका आउटपुट फॉल्स आएगा। हाँ, तो तीनों फॉल्स हो गई तो आउटपुट फॉल्स आ गया, मतलब इफ़ के अंदर फॉल्स आ गया, तो ये कंडीशन चलेगी नहीं, तो IF-ELSE-IF क्या चलेगी, तो ये कंडीशन फॉल्स हो जाएगी क्योंकि नाइन के बराबर नहीं है, जेड के बराबर नहीं है और स्मॉल जेड के बराबर भी नहीं है। तो इस केस में क्या होगा, आखिरी जो ऑप्शन बचा डॉट, तो ये हैश को डॉट में कन्वर्ट कर देगा, जैसे हमारे यहाँ पर हो रहा है हैश को डॉट में कन्वर्ट कर दिया जा रहा है। तो यहाँ पर आप समझ गए होंगे किस तरह से कोड काम कर रहा है। यहाँ पर हमने दो तीन चीज़ें सीखी आज। सबसे पहला जो सबसे इंपॉर्टेंट था यहाँ पर जो सीखा हमने, एंड कैसे काम करता है, ठीक है, एंड ऑपरेटर, ठीक है, और और ऑपरेटर कैसे काम करता है वो हमने सीखा, एंड और और ऑपरेटर सीखा, और हमने सीखा IF-ELSE के बारे में, ठीक है, और यहाँ पर हमने ये इतना अच्छा कोड सीखा, ठीक है। तो इसको आप कॉपी कर सकते हैं और ये जो कोड है आपको हमारे गिटहब अकाउंट से मिल जाएगा और हमारे टेलीग्राम अकाउंट से मिल जाएगा, तो वहाँ पर आप ज्वाइन कर सकते हैं और देख सकते हैं। आज के लिए इतना ही। Thank you watching, good bye, take care.